आज का जो मुख्य सवाल है वो है, हार्ट में अगर ब्लॉकेज आ जाए तो उस ब्लॉकेज को कैसे दूर किया जा सकता है, घटाया जा सकता है, यानी ब्लॉकेज को कैसे रिवर्स किया जा सकता है, क्या ये किया जा सकता है या नहीं? तो इस सवाल का जवाब है हाँ, किया जा सकता है। और दूसरा जो सवाल है वो है, हार्ट में ब्लॉकेज क्यों आती है और कब आती है? एक बार अगर आपके हार्ट में ब्लॉकेज आ जाए तो आपको पता कैसे चलेगा, यानी इसका सिम्टम क्या-क्या है, और हार्ट में ब्लॉकेज ही ना हो इसके लिए आपको क्या करना है। दोस्तों, सबसे बड़ी चीज़, हार्ट हमारे शरीर में क्या काम करता है। हार्ट दुनिया का सबसे बेहतरीन एक पंप है और हमारे पूरे शरीर में रक्त को पंप करके हर एक कोशिकाओं में पहुंचाता है, जिससे हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है और दिन भर शरीर काम कर पाता है। लेकिन जो हार्ट हमारे पूरे शरीर में एनर्जी का संचार करता है, उसी हार्ट को अगर एनर्जी ना मिले, यानी रक्त ना मिले, और रक्त कैसे जाता है? कोरोनरी आर्टरी के माध्यम से जाता है। अगर किसी भी वजह से कोरोनरी आर्टरी में प्लेक फॉर्मेशन हो जाए, ब्लॉकेज आ जाए, तो अच्छे से रक्त का संचार हार्ट में नहीं होता और हार्ट का सेल धीरे धीरे करके मरने लगता है और इससे लोगों का जान भी चला जाता है। दूसरा सवाल है, हार्ट में ब्लॉकेज क्यों आती है? दोस्तों, अगर आपका लाइफ स्टाइल ख़राब है, यानी आप सीडेंटरी लाइफ स्टाइल जीते हैं, कसरत कम करते हैं और तेल चर्बी और ये सब ज़्यादा खाते हैं, जैसे कि आप फास्ट फूड लेते हैं और आपका लाइफ स्टाइल ख़राब होने के कारण आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा, खासकर ट्राइग्लिसराइड और एलडीएल, ये दोनों कोलेस्ट्रॉल अगर धीरे धीरे करके बढ़ता रहे तो 10-20 साल में ब्लॉकेज आ जाती है। एक दिन में ब्लॉकेज नहीं आती। अगर आपको हार्ट ब्लॉकेज से बचना है तो आपको लाइफ स्टाइल को सुधारना पड़ेगा और शारीरिक कसरत करनी पड़ेगी। लेकिन ब्लॉकेज आने के बाद आपको पता कैसे लगेगा? हर एक के शरीर में अगर 50, 60, 70 प्रतिशत तक हार्ट में ब्लॉकेज आ जाए तो आमतौर पर पता नहीं चलता, लेकिन एक बार अगर ब्लॉकेज 100 प्रतिशत चला जाए तो हार्ट ब्लॉकेज के कारण लोग जान गंवा देते हैं, क्योंकि रक्त का संचार हार्ट में ना होने के कारण हार्ट का सेल धीरे धीरे करके मर जाता है। लेकिन इससे बचने का तरीका है सावधानी। अगर आप पहले से सावधानी बरतेंगे और इसके बारे में पता कर लेंगे और इलाज ले लेंगे तो ऐसे अचानक मौत से आप बच पाएंगे। लेकिन इसका सिम्टम क्या है? दोस्तों, हार्ट ब्लॉकेज का सबसे बड़ा जो सिम्टम है, आपके चेस्ट में बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द होती है, सांस लेने में तकलीफ होती है, फैटिक होती है, लोग फेंटिंग हो जाते हैं।
और उल्टी आती है और भी कई सिम्टम है जो आपको पहले शुरुआती दौर में पता नहीं चलता। लेकिन आम जो सिम्टम आप पहचान सकते हैं, अगर आप ज़्यादा कसरत करेंगे तो आपका चेस्ट में पेन होगा। लेकिन कई बार लोग चेस्ट पेन को समझने में बहुत ज़्यादा गलती कर देते हैं। एक आपका हार्ट अटैक या हार्ट फेलियर का जो चेस्ट पेन होता है और दूसरी पैनिक अटैक या गैस में लोग सोचते हैं शायद चेस्ट में पेन हो रहा है, लेकिन हार्ट का चेस्ट पेन और पैनिक अटैक या स्ट्रेस में जो चेस्ट पेन होता है उसका जो तरीका है वो थोड़ा अलग होता है। जैसे एंग्जाइटी या स्ट्रेस में जब चेस्ट पेन होता है वो हर समय होता है, लेकिन अगर आपका हार्ट ब्लॉकेज के कारण चेस्ट पेन अगर होगा तो आपको ज़्यादा कसरत करने से आपका पेन बढ़ेगा, लेकिन वही जब आप विश्राम लेंगे या आराम से बैठेंगे तो आपका चेस्ट पेन जो है धीरे धीरे करके कम हो जाता है, आपको आराम महसूस होता है। लेकिन सबसे बड़ी बात, हार्ट में ब्लॉकेज ही ना आए इसके लिए आपको क्या करना है? तो सबसे बड़ी जो चीज़ है, आपको डाइट में बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि डाइट में हम लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देते और आजकल ज़्यादा फास्ट फूड ले लेते हैं, तेल चर्बी ज़्यादा खा लेते हैं, इससे ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाता है और कोलेस्टेरॉल, ख़राब कोलेस्ट्रॉल बढ़ने के कारण धीरे धीरे करके हमारे कोरोनरी आर्टरी में प्लेक फॉर्मेशन होता है जो पता नहीं चलता, और प्लेक फॉर्मेशन या हार्ट ब्लॉकेज एक दिन में नहीं होती। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल अगर सही भी रहा लेकिन आपका हार्ट में प्लेक फॉर्मेशन नहीं होगा, ऐसा आप कह नहीं सकते, लंबे समय से ऐसा होता है। लेकिन इसके लिए आपको डाइट में बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। डाइट में खासकर तेल, चर्बी, मीठा, ये सब चीज़ कम करना है और साथ में फ्रेश वेजिटेबल्स और फ्रूट्स इसको इंक्लूड करना है। और दूसरी जो चीज़ है, आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट करना है। स्ट्रेस हर किसी को होता है, स्ट्रेस आएगा भी नहीं ये भी आप कह नहीं सकते और आपका हाथ में भी नहीं होता, लेकिन आपका हाथ में जो एक चीज़ होता है वह है स्ट्रेस को मैनेज करना। स्ट्रेस को आप कैसे मैनेज करेंगे इसका भी कई तरीका है, अगर आप कमेंट करके बताएंगे तो मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तीसरा जो चीज़ है फिजिकल एक्सरसाइज। अगर आप हर रोज़ फिजिकल एक्सरसाइज करेंगे तो इससे आपका कार्डियोवास्कुलर जो हेल्थ है वो अच्छा रहता है। इसके बाद जो आता है सबसे अहम चीज़ वो है स्मोकिंग। स्मोकिंग आपको नहीं करना है। अगर आप स्मोकिंग करेंगे तो ये बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर होता है, इसीलिए आपको स्मोकिंग बिल्कुल नहीं करना, खासकर अगर आपका ब्लॉकेज हो भी चुका है और इसमें स्टेंट भी लग चुका है या दूसरा कोई हार्ट का बीमारी है तो स्मोकिंग बहुत बड़ा एक खतरा होता है, इसीलिए आप ज़रूर स्मोकिंग से बचें। इसी तरह से अगर आप इस तीन चीज़ को फॉलो करेंगे, अच्छी नींद लेंगे, स्ट्रेस को मैनेज करेंगे और खाने पीने में थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपका हार्ट ब्लॉकेज होने का खतरा बहुत हद तक कम हो जाएगा।
अब आती है हार्ट ब्लॉकेज को रिवर्स करने की पारी। क्या हार्ट ब्लॉकेज रिवर्स किया जा सकता है? आपको पता लग चुका है आपका हार्ट में सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा ब्लॉकेज है, तो कैसे इसको रिवर्स करेंगे? दोस्तों, डाइट, एक्सरसाइज और स्मोकिंग, इन तीनों चीज़ों को मेंटेन करने के साथ साथ एक किस्म का दवाई है जिसका नाम है स्टैटिन। इस दवाई को अगर आप दो साल कंटिन्यू लेंगे तो इससे आपका हार्ट ब्लॉकेज जो है दो साल में काफ़ी हद तक घट जाएगा। ये एक नया तकनीक है और इसको आप ज़रूर डॉक्टर से सलाह करके लें। और एक काम कैसे करता है, ये जो स्टेनिन दवाई है ये आपका ख़राब कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को धीरे धीरे करके घटा देता है, जिसके वजह से आपका जो प्लेक फॉर्मेशन हुआ है वो भी धीरे धीरे करके घट जाता है और आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है वो मेंटेन रहता है। ख़राब कोलेस्ट्रॉल घटता है और अच्छी कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा होने से आपका शरीर को कई तरह का फ़ायदा होता है, जिससे ब्लॉकेज हट जाता है और आप आसानी से एक आम ज़िंदगी जी पाते हैं। उम्मीद है दोस्तों हार्ट ब्लॉकेज के बारे में जानकर आपको अच्छा लगा और इन सब चीज़ को आप ज़रूर फॉलो करिए और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए, क्योंकि आजकल heart attack के कारण काफ़ी लोगों की जान जा चुकी है। कई ऐसे सेलिब्रिटी है जो heart attack के वजह से जान गंवा चुके हैं। तो इस बीमारी से आप सावधानी बरतें और अपने रिश्तेदार दोस्तों को भी वीडियो शेयर करें ताकि वो भी सावधान हो सके। धन्यवाद।